हमशकार दोस्तों, Steady IQ पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं रश्या की Sputnik 5 वैक्सीन के बारे में now that COVID-19 की vaccination drives कई सारे देशों में चल रही है और इंडिया में भी इसकी dry run complete हो चुकी है in fact government ने announce कर दिया है कि January 16 से हम इसका जो official vaccination है वो शुरू करने वाले हैं तो ये जानना काफी important है कि असल में जो Sputnik 5 vaccine है जिसकी लगभग 100 million doses है जो इंडिया ने खरीदी है इसके बारे में हमें कुछ-कुछ चीज़ें जाननी काफी important है तो उसी चीज़ की चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिलेगा चलिए start करते हैं मेरे साथ मेरा नाम है अनिरुद यदि आप लोग इस lecture की PDF को download करना चाहते हैं तो मेरे telegram channel से कर सकते हैं इसके इलावा social media पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं study IQ आपको download कर सकते हैं from the google play store और app पे फिलहाल चल रही है लोडी के अफसर के लिए बहुत ही बड़िया sale जिसके चलते हैं आपको extra discount available करवा जा रहा है यदि आप UPSC की तयारी कर रहे हैं फिर state PCS की तो इस course को ज़रूर भाई कीजएगा 1000 MCQs quality इसमें हमने एक बहुत ही interesting question answer format में questions को discuss किया हुआ है right so जो Sputnik 5 vaccine है इसका वैसे जो official नाम है इसका नाम है GAM COVID VAC तो ये जो नाम है ये इसको दिया गया नाम है Russia के Gamalaya Research Institute of Epidemiology and Microbiology के द्वारा ये Sputnik 5 जो नाम है ये केवल इसका trade name है या फिर इसको वैपार के लिए जो नाम दिया गया है that is called as Sputnik 5 और ये COVID-19 की vaccine है और ये one of the earliest vaccines which was registered against COVID-19 उन में से आती है इसकी registration 11 अगस 2020 को ही हो गय थी by the Russian Ministry of Health इसकी जो image है इसकी जो file image है जो कि Russian Ministry ने release की है वो कुछ इस तरीके से आप देख सकते है इसके उपर Russian में लिखा हुआ है जो Sputnik 5 लिखा हुआ है इसकी जो website है वहाँ पर भी जाके आप इसके बारे में जानकारी ले सकते है sputnikvaccine.com के नाम से website है which is again made by the Russian government itself और इस vaccine की website पर जाके भी आप देख सकते है the first registered vaccine against COVID-19 अगर आप देखें जो ये vaccine की खास बात क्या थी कि जैसा कि मैंने बताया कि ये सबसे पहली registered vaccine थी COVID-19 के खिलाफ वैसे ही इसका जो approval था असल में वो बहुत ही जल्दी दे दिया गया था रश्या ने Sputnik 5 को approve मात्र दो महीने के अंदर कर दिया था जबकि इन्हों ने इसकी जो testing है बहुत ही कम लोगों के उपर की थी इसके जो clinical trials हैं इसका जो efficiency के test हैं वो बहुत ही कम लोगों पर हुए थे उसके बावजूत इन्हों ने मात्र दो महीनों के अंदर इस vaccine को approval दे दिया था अगर हम आम तोर पर बात करें तो ऐसे process को पूरा करने में लगभग एक साल से ज़ादा तो लगी जाता है और कुछ-कुछ cases में एक साल से ज़ादा भी लग जाता है इस particular image में आप बहुत ही अच्छे से देख पाएंगे उपर जो आप देख पा रही है ये एक index है जो दिखाता है color coding को लेके index है यहाँ पर आप देख सकते है ये वाला जो color है ये दिखाता है trial का फिर ये दिखाता है results expected awaiting approval and then available to the public नाउ इसमें आप देखें जो top 3 vaccines है Pfizer, then Moderna, then AstraZeneca और Oxford वाली vaccine इन तीनों ने देखें Pfizer ने अपना जो trial ये शुरू कर दिया था मई 2020 में November के आसपास जाके आपको याद भी होगा Pfizer ने announce किया था कि हमारी vaccine लगभग 90% successful है उसके बाद awaiting approval लगभग एक महिने के लिए approval खतम हुआ और अब ये public के लिए available है आज की date में USA में maximum जो है वो Pfizer और Moderna की vaccine ही चल रही है Moderna के लिए भी almost similar process था trials start हुए August के आसपास उसके बाद आज ये vaccine public के लिए available है same goes for AstraZeneca and Oxford जिसमें पहले trial start हुए फिर results के लिए approval मिला सरकार से फिर finally approval मिलने के बाद public को देना शुरू कर दिया इसमें एक चीज़ अगर आप ध्यान से देखें पहले red color आता है उसके बाद yellow आता है फिर green color आता है राइट लेकिन अगर आप बात करते हैं Gamalaya vaccine यानि कि Sputnik 5 vaccine की तो इस case में green color सबसे पहले आ जाता है यहाँ पर देखिए early approval trial उसके बाद start होती है फिर approval सरकार ने दिया और यह vaccine तब से लोगों को दी जा रही है so this vaccine is being administered since mid August जब से Russia ने इसको approval दे दिया था क्योंकि यह चीज़ देखने को मिली this was slightly worrisome अगर आप देखें जब इस चीज़ को release किया था 11 अगस्त की यह news है nature काफी famous scientific journal है उसकी यह news है Russia's fast track coronavirus vaccine draws outrage over safety कि क्या यह vaccine सुरक्षित है भी या नहीं इस चीज़ को लेके Russia की काफी अलोचना भी हुई अभी जो status है वो क्या है देखिए अब क्या है कि दुनिया भर की जो countries है उन्होंने जो यह बड़ी-बड़ी vaccines है जो यह बड़े-बड़े companies है जो vaccines को बना रही है इनसे vaccine को procure करना शुरू कर दिया है जब मैंने आपको बताया कि एवन दो Russia की जो vaccine है इसको early approval मिल चुका था जबकि इसके trials complete नहीं होए थे और अगर आप देखें इसका जो trial का पूरा होने का period भी है वो भी काफी छोटा है as compared to जो यह आपकी vaccines है फिर भले वो Pfizer वाली vaccine हो जिसके बहुत लंबे trials चले फिर भले वो Moderna की हो फिर भले वो AstraZeneca या Oxford की हो लेकिन जो यह वाली vaccine का trial period भी काफी छोटा है बट आज की date में the current situation is और यह जो data हम आपके सामने पेश करने वाले हैं यह असल में Bloomberg के द्वारा चलाया गया एक COVID-19 का vaccine tracker है जो यह दिखाता है इसको ध्यान से देखेगा अभी क्या है जो यह आपके सायत में right side पे image है यह दिखा रहा है कि जो यह AstraZeneca और Oxford वाली vaccine है यह दुनिया में सबसे जादा circulation इस vaccine की हुई है यह दिखा रहा है AstraZeneca और Oxford वाली vaccine कितनी जादा जो है यह इंडिया में आई है कितनी जादा जो है यह EU में गई है उसके बाद कितनी यह US में गई है and so on इस तरीके से यह दिखा रहा है अगर आप बात करें गामा लेया vaccine की जो कि इस list में number 4 पे आती है number 2nd पे Novavax है number 3rd पे Pfizer है और अगर आप देखे गामा लेया number 4 पे आती है जो गामा लेया है इसने इंडिया को 200 million के आसपास already provide कर दी है doses I'm sorry मैंने शुरुवात में 100 million कहा था जबकि यह 200 million का number है जो कि already इंडिया को पहुंच चुका है So this is over here इंडिया को जा रही है फिर उसके बाद कई सारी doses Brazil को जा रही है और नीचे इंडिया, कानिडा विगरा विगरा को भी जा रही है ठीक है Now Interesting बात यह आती है कि जब इस particular vaccine के trials इतने कम हुए है Early approvals मिल गए थे तो how come आज की date में जो गामा लेया vaccine है या Sputnik 5 vaccine है वो number 4 पे कैसे है यह जो numbering की गई है यह दिखाती है कि maximum deals किस particular vaccine की हुई है अगर आप देखें Moderna की vaccine Even Sanofi की vaccine And even Johnson & Johnson की vaccine इनके उतने जादा buyers नहीं है जितने जादा buyers Gamalea या फिर Sputnik 5 के हैं So यह थोड़ा सा एक ऐसा issue बन चुका है कि Even though आज की rate में Sputnik 5 के उतने जादा reviews नहीं हुए है उतने जादा इनको journals ने accept नहीं किया है फिर भी इसकी इतनी जादा demand क्यूं है अगर हम बात करें कि Sputnik 5 की अच्छी बाते क्या है देखिए Sputnik 5 का जो phase 3 trial हुआ ठीक है phase 3 का trial हुआ था उसके results सामने नहीं आये थे phase 3 जो trial हुआ था उसमें testing हुई थी जिसमें इन्होंने 22,714 subjects के उपर testing की थी और testing करने के बाद जो analysis सामने आई इसमें इनको मालूम पड़ा कि 20 लोग ऐसे हैं जो कि vaccine देने के बाद भी effect हो रहे हैं फिर 39 लोग second analysis में और third analysis में 78 लोग ऐसे हैं जो कि अभी भी COVID-19 से effect हो रहे हैं despite giving them vaccine ये numbers काफी अच्छे numbers हैं क्योंकि अगर आप इसको compare करते हैं Moderna की vaccine से और Pfizer की vaccine से उस case में vaccine देने के बाद अगर आप उनके numbers देखें तो काफी जादा हैं ये अच्छी बात है second important thing about the Sputnik 5 vaccine is कि Sputnik 5 vaccine ने भी November में अपने numbers प्रूफ कर दिये थे कि हमारी effectivity 90% से जादा है लेकिन इसमें थोड़ा सा एक चिंता वाला जो point है वो ये आए कि ये वाला जो number है ये असल में रश्या ने ही अपने press release में बताया था इसको लेकर उन्होंने अपना data किसी और institute के साथ किसी और research lab के साथ शेयर नहीं किया ये पूरा का पूरा जो analysis था ये रश्या के ही अंदर हुआ था अगर आप देखें अच्छी बात ये भी थी कि there were also no cases of severe COVID-19 in vaccinated individuals तो even though resurgence देखने को मिली यानि कि कुछ लोग अभी भी effect हो रहे थे लेकिन severe COVID-19 किसी में भी आपको देखने को नहीं मिला जितने भी लोगों का टीका करन Sputnik 5 vaccine से हुआ था in fact केवल इतना ही नहीं अगर हम Sputnik 5 के design की बात करें ये थोड़ा complicated part है लेकिन Sputnik 5 ने असल में क्या हुआ है कि इसने जो AstraZeneca Oxford की vaccine है और जो Johnson Johnson की vaccine है इन दोनों की vaccines में से कुछ ना कुछ हिस्सों को उठा कर एक ऐसी vaccine बना दी है so that ये बहुती cleverly designed है यानि कि इसमें क्या है कि Sputnik 5 में जो दो doses आती है जो पहली dose है अगर मान लीजे वो fail हो भी जाती है तो इस तरीके से design की गई है कि उसकी जो second dose है वो काफी efficiently काम कर सकती है ये काफी technical चीज है इसमें आपको depth में जाने की आवशकता नहीं है लेकिन यहाँ पर जानना के वल इतना important है कि इसकी जो designing है ये इस तरीके से की गई है कि जो shortcomings शायद AstraZeneca Oxford की vaccine में या फिर Johnson & Johnson की vaccine में आ सकती है वो वाली shortcomings Sputnik 5 की vaccine में नहीं आएंगी ये सभी चीज़ें अच्छी चीज़ें है अगर आप देखें दुबारा से कि जो cases आ रहे हैं बहुत कमा रहे हैं अगर कोई severe COVID-19 का case नहीं आ रहा है effectivity rate अच्छा है साथी में इसके designing काफी अच्छी है and more importantly अगर आप देखें जो और competitors है चाइना की Sinovac vaccine है जिसको आज की rate में ब्राजील में और टर्की में जिसके वो चल रहे हैं trials चल रहे हैं और लोगों को administer भी की जा रही है इसमें मात्र 78% की effectivity देखने को मिल रही है उसके बाद China की एक और vaccine है जिसका नाम है CoronaVac इसका भी जो effectivity rate है यह 78% ही है तो इन सभी के संधर में हमारी जो Sputnik 5 वाली vaccine है यह much better है यहां तक तो ठीक है यहां तक आपको लग रहा होगा कि Sputnik 5 काफी बढ़िया vaccine है और यह काफी अच्छा candidate है as compared to the ones created in the western labs यानि की जो Moderna ने या फिर जो Pfizer ने बनाई है उसकी तुलना में काफी अच्छी vaccine है लेकिन चिंता वाला विशे एक आता है और वो क्या है देखिए रशिया ने जो late stage phase 3 data है मैंने आपको क्या बताया था phase 3 के trials हुए है लेकिन उस trials का जो पूरा का पूरा data है जो late stage में हुआ है उसको रशिया ने अभी तक publicly available नहीं किया है जबकि already vaccination की drives शुरू हो चुकी है and more importantly जो भी हम rely कर रहे है कि रशिया क्या बता रहा है वो असल में केवल और केवल press announcements पे rely कर रहे है और ये same चीज चाइना वाली vaccine के case में हुई है चाइना और रशिया ने ये same चीज की है कि वो अपना data बाहर किसी के साथ share नहीं कर रहे है जो भी data है वो केवल उनी की countries में circulate हो रहा है on the contrary अगर आप US की vaccines को देखेंगे या फिर इवन इंडिया की co-vaccine को देखेंगे तो इनका जो data है ये बिल्कुल publicly available है कोई भी country इसको access कर सकती है second thing is कि इवन दो रशिया ने इनको अपने लोगों को देना शुरू कर दिया है लेकिन again वो जो है assumption पे चल रहे है कि इसकी efficiency अच्छी है इसकी safety अच्छी है तो ये assumption थोड़ी सी दिक्कत कर सकती है जब तक इसका data बहार नहीं आता जब तक इसके data को और लोग review नहीं करते जिसको हम pair review बोलते हैं scientific language में जब तक वो नहीं होता तब तक नहीं कह सकते कि ये वाली vaccine उतनी effective है जितनी की ये बोल रहे हैं अगर आप देखें ये वाली news financial times की है और ये वाली news लगभग 15 December की है इस time पर Russia नहीं ये चीज को release किया कि Russia को काफी challenges face करने पड़ रहे हैं काफी चुनौतियां face करने पड़ रही हैं अपनी ही public को convince करने के लिए over the covid vaccine push क्योंकि उनकी ही public इस चीज को लेकर convince नहीं है कि इसका effectivity rate क्या है all in all I have shared with you कि क्या इसके positives हैं क्या इसके negatives हैं अगर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि कल को Sputnik 5 की vaccine आपको अगर administer की जाने वाली है तो क्या आप उसको trust कर सकते हैं देखें फिलहाल हम कुछ नहीं कह सकते लेकिन हम ये उमीद कर सकते हैं कि रश्या अगर जो phase 3 का data है उसको public कर दे और specially एक journal में publish करे so that बाकी लोग उसे review कर सकें उस case में लोगों को ये फैसला काफी आसान हो जाएगा regarding the efficacy and the safety of the Sputnik 5 vaccine So this is all that you needed to know about this Sputnik 5 vaccine from my side इसी के साथ आप से लेता हूँ विदा Thank you for listening, stay tuned and stay safe